मोटोरोला लवर्स के लिए काफ़ी अच्छा खासा गुड न्यूज़ है, क्योंकि गैस मोटोरोला ने india पर बहुत ही जल्दी एक अच्छा खासा स्मार्टफोन लॉन्च करने वाला है जो मिडिल रेंज में रहने वाला है और उसी प्राइस में काफ़ी बढ़िया स्पेसिफिकेशन के साथ आने वाला है, जिसका नाम रहने वाला है Motorola edge 20। स्मार्टफोन का स्पेसिफिकेशन लीक्स होकर बाहर आ चुका है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ स्मार्टफोन क्या खास स्पेसिफिकेशन के साथ आने वाला है और स्मार्टफोन का Price india में कितना रहने वाला है और स्मार्टफोन कब india पर लॉन्च होने वाला है। ये सब कुछ जानने के लिए वीडियो आप लास्ट तक जरूर देखते रहिए। हेलो गाइस, मैं हूं संजय, आप देख रहे हैं Mr. Sanjoy YouTube channel. स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक करना, उसी के साथ चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑल में क्लिक करना। आज का वीडियो का लाइक का जो टारगेट रखते हैं 200 लाइक, उम्मीद करते हैं आप लोग पूरे कर दोगे। पहला स्टार्ट करते हैं स्मार्टफोन की बिल्ड क्वालिटी के डिज़ाइन से। स्मार्टफोन का जो डिज़ाइन रहने वाला है काफ़ी अच्छा खासा, क्योंकि गैस ये जो स्मार्टफोन आने वाला है पॉलीकार्बोनेट बॉडी के साथ। स्मार्टफोन की पीछे की तरफ काफ़ी खूबसूरत डिज़ाइन रहने वाला है। पीछे की तरफ रहने वाला है triple camera setup, quad LED flash और उसी के साथ मोटो का ब्रांडिंग रहने वाला है। साइड माउंट फिंगरप्रिंट सेंसर भी है और फ्रंट साइड की तरफ देखा जाए तो स्मार्टफोन आने वाला है सेंटर पंच होल डिस्प्ले के साथ। डिस्प्ले का बेजल और नीचे जो चेन रहेगा काफ़ी छोटा, क्योंकि गैस एक अच्छा दिखने वाला स्मार्टफोन रहने वाला है मोटो एज 20। चलिए बात कर लेते हैं स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में। ये जो स्मार्टफोन आने वाला है 6.67 inch full H D plus I P S L C D display के साथ। उसी के साथ यहाँ पर रहने वाला है 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट। काफ़ी अच्छी बात है दोस्तों, यहाँ पर मिल जाएगा 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट। उसी के साथ full H D plus I P S L C D display और सेंटर पंच होल डिस्प्ले भी रहने वाला है, क्योंकि गैस स्मार्टफोन के अंदर आप फुल व्यू डिस्प्ले का मजा ले सकते हो। डिस्प्ले में दोस्तों इतना ज़्यादा प्रॉब्लम वगैरह नहीं आने वाला है। एक गेमिंग स्मार्टफोन के अंदर जो डिस्प्ले होना चाहिए स्मार्टफोन के अंदर देखने को मिल जाएगा। मैंने बताया एक गेमिंग स्मार्टफोन के लिए, क्योंकि गैस ये जो स्मार्टफोन होने वाला है गेमिंग वाला स्मार्टफोन। स्मार्टफोन में जो प्रोसेसर देखने को मिलेगा काफ़ी पावरफुल चिपसेट जो होने वाला है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन की तरफ से 778G चिपसेट के साथ, जो कि एक ऑक्टा कोर चिपसेट है, 6 नैनोमीटर पर बेस्ड है। इसका जो क्लॉक स्पीड रन करने वाला है 2.4 गीगाहर्ट्ज़ में। उसी के साथ इस चिपसेट के अंदर आपका जो फेवरेट गेम है एच डी आर सेटिंग में बहुत ही स्मूथली खेल पाओगे, कुछ भी प्रॉब्लम वगैरह नहीं आने वाला है। अगर आप पबजी लवर्स हो, अगर आपका बजट बहुत ही टाइट, क्योंकि गैस अंडर 20,000 रुपीज़, तो दोस्तों आपके लिए स्मार्टफोन काफ़ी बढ़िया रहने वाला है। आप थोड़े दिन इंतज़ार करिए, आपके लिए दोस्तों स्मार्टफोन काफ़ी अच्छा खासा रहने वाला है। चलिए बात कर लेते हैं स्मार्टफोन की कैमरा के बारे में। ये जो स्मार्टफोन आने वाला है पीछे की तरफ ट्रिपल कैमरा सेटअप, ये दोस्तों रूमर्स वगैरह आ रहा है। इसका जो प्राइमरी सेंसर रहने वाला है 108 मेगापिक्सल, उसी के साथ 16 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड लेंस के लिए और 8 मेगापिक्सल है माइक्रो लेंस के लिए। क्योंकि गैस मोटो का कैमरा अच्छा होता है, आप मान के चल सकते हो स्मार्टफोन के अंदर जो कैमरा परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा प्राइस के हिसाब से काफ़ी अच्छा खासा। बात कर लेते हैं इसका सेल्फी कैमरा के बारे में। ये जो स्मार्टफोन आने वाला है 16 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा के साथ। स्मार्टफोन की सेल्फी कैमरा से आप फुल एचडी में 30 एफपीएस पर वीडियो शूट कर सकते हो। काफ़ी अच्छा खासा इसका सेल्फी कैमरा भी रहने वाला है।
बात कर लेते हैं स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में। ये जो स्मार्टफोन आने वाला है फाइव थाउजेंड एम एच बैटरी के साथ, उसी के साथ इनबॉक्स कितने वाट का चार्जर के साथ आने वाला है इसके बारे में कुछ भी इन्फॉर्मेशन बाहर नहीं आया है। मुझे लगता है दोस्तों 25 वाट का चार्जर के साथ तो एटलास स्मार्टफोन आने वाला है। चलिए बात कर लेते हैं स्मार्टफोन की अदर फीचर्स के बारे में। ये स्मार्टफोन के अंदर सिक्स जी बी रैम और एट जी बी रैम रहने वाला है और जो स्टोरेज वेरिएंट रहने वाला है वन ट्वेंटी एट जी वाला वेरिएंट और टू फिफ्टी सिक्स जी वाला variant. L P D D R four X का रैम रहने वाला है और जो स्टोरेज टाइप रहने वाला है U F S three point zero. क्योंकि गैस स्मार्टफोन के अंदर रैम का स्पीड और स्टोरेज का स्पीड काफ़ी अच्छा खासा रहने वाला है। जब आप ऐप को इंस्टॉल करोगे या रैम मैनेजमेंट दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ स्मार्टफोन आने वाला है इनबॉक्स एंड्रॉइड 11 के साथ। यहाँ पर dedicated SIM slot 3.5 point five M M audio jack भी रहने वाला है। और काफ़ी अच्छी बात है दोस्तों, ये जो स्मार्टफोन आने वाला है स्टॉक एंड्रॉइड के साथ क्लीन एंड्रॉइड रहने वाला है, ऐड का कोई भी चक्कर वगैरह नहीं रहने वाला है। अगर आपको स्टॉक एंड्रॉइड पसंद आता है तो आप Motorola edge 20 के लिए वेट कर सकते हो। बात कर लेते हैं स्मार्टफोन का Price india में कितना रहने वाला है। दोस्तों सुनने के ये आ रहा है इसका जो six G B one twenty eight G वाला वेरिएंट का जो Price रहेगा वो एक nineteen thousand nine hundred ninety nine rupees. एक लीक्स के मतलब कि मैं आपके साथ Share कर रहा हूँ। बात कर लेते हैं स्मार्टफोन कब india पर लॉन्च होने वाला है। काफ़ी सारा रूमर्स वगैरह आ रहा है ये जो स्मार्टफोन अगस्त की लास्ट वीक में india पर लॉन्च होने वाला है, क्योंकि गैस बहुत ही जल्द ये जो स्मार्टफोन है india पर लॉन्च होने वाला है। अगर आपका बजट है ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ के आसपास, अगर आपको स्टॉक एंड्रॉइड पसंद आता है, आप ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ के अंदर एक अच्छा गेमिंग वाला स्मार्टफोन ढूंढ रहे हो तो आप जरूर वेट कर सकते हो स्मार्टफोन के लिए। गैस ये था कुछ इन्फॉर्मेशन Motorola edge 20 के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। उम्मीद करता हूँ मैंने आपका सारा डाउट क्लियर करा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक करना, उसी के साथ चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑल में क्लिक करना। जब मैं ऐसे वीडियो अपलोड करूंगा आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा और आप तुरंत वीडियो को देख सकते हो। तो आज के लिए इतना ही, मिलता है अगले फ्रेश वीडियो में, तब तक के लिए bye friends, take care friends.